इस वीडियो में आपको भारती सेना की पांच अंसुनी बाते और तथे बताऊंगा दोस्तो भारत दुनिया में सबसे उच्चितम युद्ध के मेदान सियाचिन ग्लेशेर जो समुद्र स्तर से 5000 मीटर उपर है उसे नियंद्रित करता है कहा जाता है 1947 के विभाजन के वक्त सियाचिन ग्लेशेर को ना पाकिस्तान का और ना ही भारत का हिस्सा माना गया था लेकिन 1980 के दशक में पाकिस्तान ने अमरीका को बेजे गए नक्षे में सियाचीन को अपना हिस्सा बताया था जिसके कारण भारत ने 13 अपरेल 1984 में ओपरिशन में अगदूत प्रारम किया और समूचे सियाचीन ग्लिशेर को अपने कबजे में ले लिया दोस्तों पाकिस्तान ने सियाचीन को कबजे में लेने के लिए 1987, 1990, 1995, 1996 और 1999 में असफल अपरेशन किये हैं जिसमें उनको हर बार मुह तोड़ जवाब दिया गया है दूसरा तत्य दोस्तों बात तब की है जब तब के ततकालिंग ब्रिगेडियर थमया जी ने दिसमबर 1948 में 19 इंफेंट्री डिविजन स्काई स्कूल स्थापित किया था आज यह हाई एल्टीट्यूड वारफेर स्कूल ह.A.W.S. से जाना जाता है यह उचे बरफीली जगह पर यूद्ध करने की ट्रेनिंग देता है दुनिया भर की विशेश ओपरेशन टीम्स विबिन देशों से जैसे यूएस, यूके, रश्या, आदी इस जगह पर आके ट्रेनिंग लेते हैं दोस्तों कहा जाता है कि अमरीका की स्पेशल फॉर्सेस अफगानिस्तान में यूद्ध पर जाने से पहले यहां से ट्रेनिंग ली थी तीसरा तत्य दोस्तों भारत एक ऐसा देश है जहां लगबग सभी सरकारी संगठनों एवं संस्थानों में आरक्शन के लिए प्रावधान है लेकिन भारती सेना में आरक्शन के लिए कोई प्रावधान नहीं है सेनीको को उनकी योग्यता और फिटनेस के करे परिक्शन के आधार पर भरती किया जाता है सेना रेजिमेंट उनकी जाती के नाम यूद धरोता और विशिष्ट पोशाग बनाए रखते हैं जैसे मराथा लाइट इंफेंटरी, राजपूत रेजिमेंट, जाट रेजिमेंट, सिख रेजिमेंट, गुरुखा राइफल्स आदी चोथा तत्य दोस्तों आपको यह बात जानके बहुत गर्व होगा कि भारती सेना के नाम दुनिया का सबसे बड़ा बचाव अभियान रिकोर्ड कायम है जी हाँ दोस्तों, 2013 में उत्राखंड में बाड़ आई थी जिसके चलते भारती सेना ने हेलिकॉप्टर से 2140 उड़ाने बढ़ी थी जिसमें करीब 20,000 लोगों को बचाया गया और करीब 3,82,400 किलो की राहत सामगरी पहुचाई गई पाच्वा तथ्य भारती सेना ने दुनिया में सबसे उच्चे पुल का निर्मान किया है यह पुल का नाम बेली ब्रिज है बेली ब्रिज लदाक में हिमाले परवत में दरास और सूरू नदी के बिच मुझूद है यह ब्रिज 1982 में बनाया गया था यह पहले अंग्रेजों के जमाने में बनाया था लेकिन आजादी के बाद इसका ज्यादा इस्तमाल ना होने के कारण यह बेकार हो चुका था दोस्तो आपको इस वीडियो से दो बाते जरूर हुई होगी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और कमेंट में बताएं क्यूं अच्छा लगा और अगर वीडियो अच्छा नहीं लगा तो भी कमेंट में जरूर बताएं आपके कमेंट और सब्सक्राइब से हमें और अच्छा वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है